चना की उन्नत खेती, इस वीडियो पर हम आपको बताएंगे खेत की तैयारी, उन्नत किस्में, तापमान, प्रति एकड़ बीज की आवश्यकता, बीज उपचार, उकठा रोग की रोकथाम, सिंचाइयाँ, बढ़वार के लिए टॉनिक और साथ ही कीट इल्ली की रोकथाम, फंगस और अन्य बीमारियों की रोकथाम और चने की फसल पर खाद का संपूर्ण शेड्यूल, उपज, आवश्यक महत्वपूर्ण जरूरी बातें। इस वीडियो को किसान भाइयों अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो पर हम आपको A2Z संपूर्ण जानकारी स्टेप बाय स्टेप समझाने वाले हैं कि चने की उन्नत तरीके से आप किस प्रकार खेती करके एक अच्छा उपज, उत्पादन और मुनाफा ले सकते हैं। स्वागत है दोस्तों आपका the advance agriculture YouTube channel में। मैं हूं आपका दोस्त shiv Kumar. चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं खेत तैयार। हल्की गहरी जुताई करा के रोटोवेटर से खेत को समतल कराते वक्त दो ट्राली पकी हुई गोबर की खाद बिखेर कर समतल करा लीजिए। लीजिए आपका खेत तैयार हो गया। किसान भाइयों बात करते हैं उन्नत समय, तो चने की खेती आप अक्टूबर और नवंबर के मध्य कर सकते हैं और यदि आप धान की खेती कर रहे हैं तो धान की कटाई के बाद भी आप चने की बुआई कर सकते हैं। बात करते हैं अगले टॉपिक के बारे में, बीज उपचार। बीज उपचार आप बीजों को थायरम दो ग्राम प्रति किलो से या फिर राइजोबियम कल्चर या फिर ट्राइकोडर्मा से भी बीजों का आप उपचार कर सकते हैं। ज़्यादा बेहतर है कि आप बीजों को उपचार ज़रूर करें, भले आप ट्राइकोडर्मा से कर रहे हैं या फिर थायरम से भी आप बीजों को उपचार कर सकते हैं। बात करते हैं अगले और नेक्स्ट टॉपिक के बारे में, मिट्टी और तापमान। तो चने की फसल पर उपयुक्त जीवाश्म पदार्थ वाली मिट्टी जिसका पीएच सिक्स से सेवन पॉइंट फाइव हो और उत्तम जल निकास वाली मिट्टी पर आप चने की खेती कर सकते हैं। बात करते हैं टेम्परेचर यानी तापमान, तो चने की फसल पर 24 डिग्री सेल्सियस से 30 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर की आवश्यकता होती है। चने की खेती असिंचित स्थानों या कम स्थानों वाले क्षेत्रों पर भी चने की खेती की जा सकती है या फिर की जाती है। अधिक ठंड में पाला लग जाता है चने की फसल पर, उसकी रोकथाम भी आप या फिर कम कैसे कर सकते हैं आगे वीडियो पर आपको समझाने वाले हैं। बात करते हैं किसान भाइयों अगले टॉपिक के बारे में, बीज की दर। तो देसी चने की यदि आप बुआई कर रहे हैं तो 80 से लेके 100 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से बुआई करें। इसके अलावा काबुली चना को आप 100 से 120 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से आप बुआई कर सकते हैं। बात करते हैं अगले टॉपिक के बारे में, बुआई की विधि। सामान्य तरीके से भी हमारे किसान भाई चने की बुआई कर सकते हैं। इसके अलावा सीडल मशीन से भी हमारे किसान भाई बुआई कर सकते हैं। मिट्टी के अंदर चने की गहराई आठ सेंटीमीटर रखनी चाहिए। पौधे से पौधे की दूरी यानी बीज से बीज की दूरी 10 से 15 सेंटीमीटर रखनी चाहिए और वहीं कतार से कतार यानी लाइन से लाइन की दूरी 30 से 45 सेंटीमीटर रखनी चाहिए। किसान भाइयों, बात करते हैं बुआई के समय खाद, यानी जब हम बुआई कर रहे हैं तो उस समय हमको कौन सी खाद और कितनी मात्रा में इस्तेमाल करनी है। तो आप 20 किलोग्राम एन यानी यूरिया और उसी के साथ दो बोरी सिंगल सुपर फास्फेट दानेदार फॉर्म वाली और 20 kilogram M O P muriate of potash खाद को प्रति एकड़ की दर से बुआई के समय प्रयोग आप करें। किसान भाइयों, बात करते हैं उन्नत किस्मों के बारे में। तो उन्नत किस्में जे जी इलेवन, जाकी बानबे अठारह, इसके अलावा जे जी तिरसठ और इसके अलावा विशाल जे जी चौदह और जे जी एक सौ तीस वैरायटी उपयुक्त है। दोस्तों, चने की वैरायटी को लेकर हम आपको बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं कर सकते हैं, क्योंकि चने की बेस्ट वैरायटी निर्भर करती हैं जैसे अर्ली फार्मिंग कर रहे हैं या फिर लेट फार्मिंग कर रहे हैं, सिंचित दशा पर या फिर असिंचित दशा पर आप खेती कर रहे हैं, आपकी उपजाऊ मिट्टी है, कम उपजाऊ मिट्टी है, देसी किस्मों का आपको चयन करना है या फिर काबुली चना का आपको मतलब बुआई करनी है। कम समय पकने वाली किस्में होती हैं और ज़्यादा दिनों पर भी पकने वाली किस्में होती हैं। तो मौसम, जलवायु, तापमान, मिट्टी अनुकूल वैरायटी का ही आपको चयन करना चाहिए। यानी सबसे पहले आपकी कैसी मिट्टी है, कौन सी वैरायटी को आप लगाना चाहते हैं, उसके अनुसार ही यह सब निर्भर करता है। थोड़ा सा जांच पड़ताल करके ही बुआई करनी चाहिए। किसान भाइयों, बात करते हैं अगले टॉपिक के बारे में, सिंचाई। तो चने की फसल पर सिंचाई पर विशेष ध्यान देना चाहिए, क्योंकि कई इलाकों पर पानी की उत्तम व्यवस्था नहीं होती है और कई इलाकों पर उत्तम व्यवस्था होती है। लेकिन किसान भाइयों, हम आपको बता दें कि चने की फसल असिंचित खेती पर भी आप सफलतापूर्वक चने की खेती कर सकते हैं। चने की फसल पर सिंचाई, फर्स्ट सिंचाई आप बुआई के समय कर सकते हैं, सेकंड सिंचाई पुष्पन स्टेज पर कर सकते हैं और थर्ड सिंचाई जब दाने भर रहे हों उस समय आप चने की फसल पर सिंचाई कर सकते हैं। आवश्यकता अनुसार ही आप सिंचाई करें। बात करते हैं अगले टॉपिक के बारे में, खरपतवार की रोकथाम। खरपतवार की रोकथाम ज़्यादा बेहतर है कि आप मजदूरों की सहायता से खरपतवार को बाहर निकलवा लीजिए, या फिर आप खरपतवार नाशक का स्प्रे कर रहे हैं तो बुआई से बहत्तर घंटों के अंदर ही आप पेंडामेथ्रिन तीस परसेंट ई सी छः सौ से सात सौ एम एल प्रति एकड़ की दर से 200 लीटर पानी में मिक्स करके खाली खेतों पर बुआई के समय ही आप स्प्रे कर सकते हैं। बात करते हैं अगले टॉपिक के बारे में जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, कृपया ध्यान से सुनिए। चने की फसल पर उकठा रोग की रोकथाम। किसान भाइयों ध्यान से सुनिए, फसल चक्र को ज़रूर अपनाना चाहिए, रेजिस्टेंस विटी वैरायटी का ही चयन करना चाहिए और बीजों को उपचार ज़रूर करना चाहिए।
जड़ों के पास आप ट्राइकोडर्मा को दे सकते हैं। 500 ग्राम आप ट्राइकोडर्मा को जड़ों के पास देकर सिंचाई कर सकते हैं, या फिर आप 500 ग्राम ट्राइकोडर्मा 200 लीटर पानी पर स्प्रे करके भी सिंचाई कर देंगे तो आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा चने की फसल पर उकठा रोग की रोकथाम करने के लिए। किसान भाइयों, यदि आप चने की फसल अपेक्षाकृत गहरी बुआई करते हैं तो आपको उकठा रोग को आप काफ़ी हद तक नियंत्रण कर पाएंगे। बात करते हैं अगले और सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में, स्प्रे और खाद का शेड्यूल। सबसे पहले जानते हैं कीट। तो फली छेदक इल्ली, रस चूसक कीट आते हैं और अन्य प्रकार के कीटों की भी हमको प्रकोप और अटैक देखने के लिए मिलता है। वहीं फंगस पर powdery mildew spot, leaf spot, blight और विल्ट से रिलेटेड कई प्रकार की समस्या देखने के लिए मिलती हैं। साथ ही कम फूल आना, फल फूल झड़ना, कम हाइट, ज़्यादा हाइट, ग्रोथ टॉनिक और उपज बढ़ाने के लिए कौन सी कब कौन सी खाद देनी चाहिए, कब कौन सा स्प्रे करना चाहिए, कृपया ध्यान से सुनिए। फर्स्ट स्प्रे फूल की अवस्था पर करना है। जब चने की फसल पर फूल की अवस्था हो तब आप स्प्रे करना है 100 ग्राम क्रिस्टल का प्रोक्लेम एमामेक्टिन बेंजोइड 5% एस जी 100 ग्राम, उसी के साथ 700 ग्राम एन पी के उन्नीस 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 घुलनशील खाद को लेना है और 350 ग्राम यू पी एल कंपनी का साफ फंगिसाइड, इसी के साथ 100 एम एल फेंटाक प्लस टॉनिक को इन चारों को मिक्स करके प्रति एकड़ 150 लीटर पानी में मिक्स करके स्प्रे कर दीजिए। किसान भाइयों, बात करते हैं सेकंड स्प्रे के बारे में। तो जब दाना भरने की प्रारंभिक स्टेज पर आप सिजेंटा कंपनी की एम्पलीगो 80 एम एल, उसी के साथ घरडा का चमत्कार 250 M L plant growth regulator को लेना है और साथ ही टाटा का ताकत फंगिसाइड 250 ग्राम, इन तीनों को मिक्स करके प्रति एकड़ 150 लीटर पानी पर स्प्रे कर दीजिए, बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलेंगे। बात करते हैं खाद का डोज। चने पर पहली खाद जब चने की फसल बुआई से 40 से 45 दिन का होता है तो आपको एक खाद का डोज देना है। 40 kilogram urea, 5 kilogram IFFCO company की सागरिका दानेदार को 5 किलोग्राम और साथ ही के मैक्स सुपर माइकोराइजा को 5 किलोग्राम, इन तीनों को मिक्स करके जड़ों के पास देकर सिंचाई कर दीजिए, बहुत ही उन्नतशील परिणाम देखने के लिए मिलेंगे। बात करते हैं उत्पादन, तो यह मिट्टी पर निर्भर करता है, यह स्वाभाविक सी बात है। एवरेज देखा जाए तो 30 से 35 क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से चने का उपज उत्पादन देखने के लिए मिलता है। किसान भाइयों, पाला से फसल को बचाने के लिए पर्याप्त मात्रा में ठंड के टाइम नमी बनाए रखना चाहिए। इसके अलावा खेतों की जो मेड़ होती है उस पर भी आप धुआं कर सकते हैं। ध्यान रहे, धुआं जहां आप कर रहे हैं आसपास कोई भी सूखी फसल नहीं होनी चाहिए। किसान भाइयों, यदि चने की फसल पर पाला पड़ने की अधिक संभावना है तो यूपीएल कंपनी की मैकेरिना प्लांट ग्रोथ टॉनिक को भी आप स्प्रे कर सकते हैं। रासायनिक खाद दवाओं पर ज़्यादा पैसा खर्च ना करें। आवश्यकता अनुसार ही फसल की स्टेज, अवस्था और ग्रोथ बढ़वा देखते हुए ही आप खादों को, दवाओं का इस्तेमाल करना चाहिए। किसान भाइयों, चने की फसल पर अधिक टहनियों के लिए, अधिक ब्रांचेस के लिए और अधिक फुटाव के लिए आपको भाजी को ज़रूर तोड़वाना चाहिए। फसल तैयार तो 100 से 125 दिन पर यह फसल तैयार हो जाती है और निर्भर करता है वैरायटी पर। कई वैरायटी बहुत जल्दी तैयार हो जाती हैं तो कुछ वैरायटी काफ़ी लंबा समय ले लेती हैं। किसान भाइयों, इस वीडियो पर हमने आपको बताया चने की उन्नत और सफल खेती की संपूर्ण जानकारी। यदि आपको यह वीडियो पसंद आती है तो किसान हित पर इस वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं कुछ और इंटरेस्टिंग और ज्ञानवर्धक इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।